हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की ये क्लास बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाली है और आने वाली परीक्षा में आपको बहुत अधिक सहायता यहाँ की क्लास से, आज की क्लास से होगी। तो ये आज की जो क्लास है वो यूनिट 10 के कुछ, इसमें ज़्यादातर जो प्रश्न है वो यूनिट 10 के हैं और कुछ उपन्यासों से प्रश्न रखे गए हैं और कुछ कुछ प्रश्न जो है नॉलेज के आधार पर रखे गए हैं। ये सभी प्रश्न मैंने खुद बनाए हैं अपनी नॉलेज, अपनी अध्ययन के आधार पर। तो आप सब इसको देखें और समझें। तो यहाँ पे जो है कि बहुत सारे सदस्य हैं जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें जुड़े हुए हैं, तो वह लोग भी जो है मित्रजन प्रश्न जो है वो भेजते रहते हैं। तो कुछ प्रश्न वह भी इसमें हैं। तो सभी पर मैंने एक विस्तृत क्लास बना दी है, क्योंकि प्रश्न तो पूछ लेती हूँ, लेकिन उसके बाद जो है उस पर प्रश्न पर अधिक जानकारी देना तो उचित रहता है, ताकि आपकी जानकारी में भी जो है ज़्यादा चीज़ें, ज़्यादा तथ्य, ज़्यादा अधिक बिंदु जो है वो जुड़ पाएँ। तो आज की क्लास में आप काफ़ी कुछ नई चीज़ें जो हैं वो सीख कर जाएंगे। इससे पहले भी एक क्लास हो चुकी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसे भी ज़रूर देखें, वो भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण क्लास है। साथ ही आज मैं आपको एक नई जानकारी दूंगी कि चैनल का नाम पहले किताब नॉलेज 0.4 था, अब जो है चैनल का नाम बदल दिया है। तो अब आने वाले समय में इस चैनल का जो नाम होगा वो muskan Alvi hindi classes होगा। तो आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ढेर सारा प्यार दें। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो पहला प्रश्न है वो है, औरत की नियति भी हार कर बैठ जाना नहीं, गिर कर फिर उठना है, संघर्ष करते हुए आगे बढ़ना है, किसकी आत्मकथा का कथन है? तो ये यूनिट 10 से प्रश्न जो है मैंने पूछा था अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। आप सभी ने ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो आत्मकथा से जो प्रश्न है, तो अगर आपको नहीं पता है तो हमारे जो सिलेबस है उसमें कुल 4 आत्मकथाएं लगी हुई है। तो ये जो आत्मकथा है ये रमणिका गुप्ता इसका जो है वो सही उत्तर होगा, क्योंकि रमणिका गुप्ता की आत्मकथा में, रमणिका गुप्ता एक स्त्री लेखक हैं, तो उन्होंने अपनी आत्मकथा में ये कथन कहा है औरतों के बारे में। तो रमणिका गुप्ता की जो आत्मकथा लगी हुई है उसका दूसरा खंड हमारे सिलेबस में लगा हुआ है, हमारे पाठ्यक्रम में दिया हुआ है, जिसका शीर्षक है आप हुदरी, और उसका एक उपशीर्षक भी है, उसका उपशीर्षक है एक जिद्दी लड़की की कहानी, एक जिद्दी लड़की की आत्मकथा, ये उसका उपशीर्षक है। तो ये आप नोट कर लीजिए। और इसका जो पहला खंड है उसका नाम है हादसे, तो हादसे जो है उसका प्रकाशन वर्ष 2005 मुझको मिला था। तो अगर आपको इसका सही प्रकाशन वर्ष पता हो हादसे का तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और जो आप हुदरी है उसका जो प्रकाशन वर्ष है वो 2015 है, ये बिल्कुल सही है। और ये जो आप हुदरी है, ये जो आत्मकथा है, इनकी 448 पेज की आत्मकथा है। तो ये एक प्रकाशन वर्षों को भी आपको ध्यान में रखना है और कितने खंडों में कौन सी रचना विभक्त है यह भी आपको ध्यान में रखना है। अब हम आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। बच्चन यानी हरिवंश राय बच्चन, जिनकी आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं, यानी उनकी आत्मकथा 4 खंडों में विभक्त है। और पहला खंड है क्या भूलूं क्या याद करूं, जो कि हमारे सिलेबस में लगा हुआ है, तो हमें पहला खंड ही पढ़ना होता है। लेकिन हमें चारों खंडों का नाम पता होना चाहिए और उनका प्रकाशन वर्ष भी पता होना चाहिए और लेखक ने चारों खंडों में क्या क्या चीज़ें व्यक्त की हैं यह भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि अभी पिछली बार ही प्रश्न पूछा गया था कि किस आत्मकथा में लेखक ने अपने वंश का परिचय दिया है, यानी अपने वंश की, अपने परिवार का जिक्र किया है, तो उसका उत्तर है क्या भूलूं क्या याद करूं मैं। तो इस तरीके से प्रश्न जो है वो बनते हैं। तो प्रश्न मैंने जो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में अपने पूछा था, तो क्विज कराया था, तो ये है प्रश्न, हम पढ़कर बताती हूँ। बच्चन जी की आत्मकथा के किस खंड में उनकी काव्य प्रतिभा का वर्णन किया है? तो ये काव्य प्रतिभा का वर्णन से प्रश्न पूछ लिया गया है मेरे द्वारा। तो ये काव्य प्रतिभा का जो उन्होंने जिक्र किया है वो उन्होंने अपनी आत्मकथा के पहले खंड में किया है। 4 खंडों में विभक्त है, चारों खंड यहाँ पर मैंने रख दिए हैं आपके सामने। पहला जो है उसका नाम है क्या भूलूं क्या याद करूं, दूसरा जो है उसका नाम है नीड़ का निर्माण फिर, तीसरा जो है उसका नाम है बसेरे से दूर, और चौथे का नाम है दशों द्वार से सोपान तक। अब हम इन चारों का प्रकाशन वर्ष देख लेते हैं। पहला जो आपके सिलेबस में लगा हुआ है पहला खंड, उसका जो प्रकाशन वर्ष है वो 1969 है। और दूसरा जो है वो नीड़ का निर्माण फिर, जिसका प्रकाशन वर्ष 1970 है, और तीसरा बसेरे से दूर 1977, चौथा दशों द्वार से सोपान तक 1985। तो ये एक छोटी सी अधिक बिंदु जो हैं वो आपके यहाँ पे ज्ञान में जुड़ गए हैं, क्योंकि सभी चीज़ें क्विज़ में संभव नहीं हो पाती। तो ये चीज़ें आप नोट्स बनाते जाइए और कहीं पर लिख लीजिए। चलिए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चन जी ने अपने वंश का वर्णन, वंश परिचय किस खंड में किया है? तो यहाँ भी ये जो प्रश्न है ये प्रथम खंड से ही पूछा गया है। क्या क्या भूलूं क्या याद करूं, ये बोलो यहाँ पे गलत टाइप हो गया है, क्या भूलूं क्या याद करूं, ये इसका खंड का प्रथम खंड का शीर्षक है। तो इन्होंने अपने वंश परिचय भी इसी खंड में, प्रथम खंड में ही किया है। आगे हम जानेंगे कि प्रथम खंड में इन्होंने और क्या क्या व्यक्त किया है, क्योंकि विस्तार से जानेंगे आगे हम, क्योंकि ये प्रथम खंड जो है वो हमारे पाठ्यक्रम में लगा हुआ है, इसलिए हमें विस्तार से जानना अनिवार्य है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये एक कथन है जो कि बच्चन जी की आत्मकथा से ही है। बच्चन जी की आत्मकथा में पूर्वजों के वंश वृक्ष और जातीय कथाओं के ब्यौरे पाश्चात्य आत्मकथा की कथाओं की एक प्रकृति है, किसका कथन है? तो ये बच्चन जी की आत्मकथा से प्रश्न है कि जो आलोचक होते हैं वह किस रचना के बारे में उन्होंने कौन से कथन कहे हैं, वहाँ से भी प्रश्न जो है वो आता है। इस प्रश्न का जो उद्देश्य है वो यही बताना है आप सभी को, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के पास उचित मार्गदर्शन नहीं होता, गाइडेंस नहीं होती, तो कैसे पढ़ते हैं यहाँ से आप सीखते जाएंगे इस क्लास के माध्यम से कि जो आलोचक होते हैं, जैसे शुक्ल जी है, डॉक्टर नगेंद्र है, डॉक्टर बच्चन सिंह है और भी जो अन्य आलोचक हैं, तो सभी नामवर सिंह है, तो सभी के जो कथन होते हैं किसी रचना के बारे में, किसी लेखक के बारे में, विशेषकर उन रचनाओं के बारे में जो हमारे पाठ्यक्रम में लगी हुई हैं, तो उन्होंने क्या क्या कहा है किसी एक रचना के बारे में जो भी हम पढ़ रहे हैं, तो हमें वहीं पर अब साइड में अपने नोट्स में लिख लेना है, ताकि हम परीक्षा में प्रश्न आए तो हम उसे हल कर सकें। बच्चन जी की आत्मकथा में पूर्वजों के वंश वृक्ष और जातीय कथाओं के ब्यौरे पाश्चात्य आत्मकथाओं की एक प्रकृति है, यह कथन है डॉक्टर कमलेश सिंह का। डॉक्टर कमलेश सिंह का यह कथन है, इसका सही उत्तर यह है हो जाएगा। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। जो ग्रुप में अन्य सदस्य लगे हुए हैं मित्रगण, वह भी प्रश्न जो है वो पूछते रहते हैं। तो इन सर ने जो प्रश्न पूछा था वो है मानस का हंस उपन्यास से प्रश्न है, कथा कुल कितने अंकों में विभाजित है? तो इसका जो सही उत्तर है वो 31 अंकों में यह विभाजित है और इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो 1972 है। मानस का हंस उपन्यास अमृतलाल नागर का है। अब इस प्रश्न से आप आगे क्या कुछ अपनी परीक्षा में ऐड करेंगे, तो इस प्रश्न का जो मूल उद्देश्य है वो है कि इसके हमें ये 1972 में मानस का हंस अमृतलाल नागर द्वारा लिखित है। साथ ही हमें अमृतलाल नागर की जो अन्य उपन्यास है और अन्य रचनाएं हैं उनको भी हमें देख लेना है, क्योंकि कई जो लेखक हमारे सिलेबस में लगे हुए हैं उनकी रचनाओं से, उनके उपन्यासों से, उनकी कहानियों से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी उनकी अन्य रचनाओं से भी प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं, तो आप लोग उनको भी देखें। तो अमृतलाल नागर की आप अन्य रचनाओं को भी कहीं पर लिख लेंगे, अपने नोट्स में ऐड कर लेंगे। और इनका प्रकाशन वर्ष तो ज़रूर याद करेंगे, क्योंकि कई तरह से घुमा फिरा कर जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। अब हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। मेरा अब एक कथन है, यह जितनी भी उपन्यास लगे हुए हैं उनकी जो भूमिका है, सभी उपन्यासों की भूमिका से प्रश्न जो हैं वो पूछे जाते हैं। जल्द ही मैं इस पर भी एक क्लास लाने की सोच रही हूँ। अगर आपको क्लास चाहिए इस पर तो आप कमेंट करके कहेंगे तो मैं क्लास ज़रूर लेकर आऊँगी। जितने भी उपन्यास हैं उनकी जो भूमिका है, उस भूमिका में जो कथन है या लेखक ने कुछ विशेष कहा है तो वहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, भूमिकाओं से प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि आपके सामने ये उदाहरण यहाँ पर दिया हुआ है। मेरा यह उपन्यास मेरी किशोर अवस्था की कुछ अविस्मरणीय स्मृतियों और उनके दामन में छिपी अदम्य वेदना की उपज में लिखा गया है। ये पंक्तियाँ किस उपन्यास की भूमिका में लिखी गई हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो धरती धन न अपना, जगदीश चंद्र माथुर का यह उपन्यास है और इस उपन्यास की भूमिका में यह कथन लिखा हुआ है लेखक के द्वारा। तो यहाँ से भी प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, तो इस पर क्लास चाहिए तो कमेंट करके बताएंगे। और इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो 1972 है, जो कि मानस के हंस उपन्यास का भी प्रकाशन वर्ष है। तो इस तरीके से भी आप याद कर सकते हैं, दोनों रचनाओं का, इनका दोनों उपन्यासों का एक ही प्रकाशन वर्ष है 1972। तो इससे दोनों रचनाएं आपको याद हो जाएंगी। अब अगला जो उपन्यास पर प्रश्न है वो है आग का बंटी उपन्यास, जिसका प्रकाशन वर्ष 1971 है। कितने भागों में विभक्त है आग का बंटी उपन्यास? तो इसका जो सही उत्तर है वो 16 भागों में विभक्त है। और ये आग का बंटी उपन्यास जो है वो मन्नू भंडारी द्वारा लिखित है और उनका बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है। तो इस मन्नू भंडारी के जो अन्य उपन्यास है, कहानियाँ हैं, उनको भी हमें याद कर लेना है। जितने भी लेखक हैं उनकी अन्य रचनाओं को भी हमें देखना है। अब ये एक कथन है जो कि लेखक के द्वारा ही कहा गया है, आत्मकथा से है ये, यूनिट 10 से। तो उर्दू को जानने, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पे जाने हो गया था फिर जानने, ये प्रश्न है उर्दू को जानने से हिंदी को लाभ होगा, यह किस लेखक ने कहा है? तो ये हरिवंश राय बच्चन जी ने कहा है अपनी आत्मकथा में। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कथन है, इसको भी आप याद करेंगे।
अब अगला जो क्वेश्चन है वो है बिहारी सतसई से। बिहारी सतसई जो है वो कविवर बिहारी की एकमात्र रचना है। तो इसका ये जो प्रश्न है, बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं, तो ये दोहे वाली एक रचना है जिसमें दोहे हैं, तो ये 713 इसका सही उत्तर होगा। बिहारी रीति सिद्ध काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि रहे हैं। एकमात्र रचना बिहारी सतसई है। बिहारी सतसई की रचना उन्होंने 1633 ईस्वी में शुरू की और पूर्ण जो उनकी हुई रचना हुई तो 1662 ईस्वी में हुई। बिहारी सतसई में 713 दोहे हैं। रीतिकाल का प्रतिनिधि कवि किसे माना जाना चाहिए, तर्क सहित बताइए। तो रीतिकाल का जो कवि है, जो प्रतिनिधि कवि है वो बिहारी को ही माना जाता है और बिहारी को ही मानना चाहिए, क्योंकि इन्होंने अपनी एकमात्र रचना से बिहारी सतसई से ही जो है वो इसका वो प्रतिनिधि कर दिया था। रीति सिद्ध मतलब इनकी जो रचना है उसमें इन्होंने रीति को ना अपनाते हुए भी उसमें ऐसी प्रकृति पाई गई है कि रीति अपने आप ही स्वयं ही आ गई है, आ बन पड़ी है। अब ये जो है ये unit 10 से ही है, जो कि एक आलोचना हमारे पाठ्यक्रम में दी हुई है। संस्कृति के 4 अध्याय, ये दिनकर की है और ये एक आलोचना है ये दिनकर की, इसको आलोचना की श्रेणी में रखा जाता है। जिस संस्कृति के 4 अध्याय हैं, ये प्रश्न मैंने पूछा था कि प्रथम अध्याय में कितने प्रकरण हैं। ये जो मैं आपको बता दूं, संस्कृति के जो 4 अध्याय हैं इसमें 4 अध्याय हैं और ये प्रत्येक अध्याय जो है वो प्रकरणों में विभक्त है। तो कितने कितने प्रकरणों में विभक्त है ये प्रश्न जो है वो आ सकता है, तो इसलिए मैंने ये पहले ही करा दिया क्योंकि अब तक पूछा नहीं गया है, तो अब आगे पूछे जाने की संभावना है। तो जो पहला अध्याय है वो है 3 प्रकरणों में विभक्त है, दूसरा 7 प्रकरणों में और तीसरा 12 प्रकरणों में और चौथा जो है वो 17 प्रकरणों में विभक्त है। आप सब इसको नोट कर लेंगे अपने नोट्स में और जो चारों अध्याय हैं उनके शीर्षकों को भी आपको याद करना है। पहला जो है वो भारतीय जनता की रचना और हिंदू संस्कृति का आविर्भाव है, और जो दूसरा है वो प्राचीन हिंदुत्व में विद्रोह, और जो तीसरा है वो हिंदू संस्कृति और इस्लाम, और जो चौथा है वो भारतीय संस्कृति और यूरोप है। तो इसको आप कहीं पर नोट कर लेंगे अपने नोट्स में, ये प्रश्न जो है वो बनने की पूरी पूरी संभावना है। संस्कृति के 4 अध्याय, प्रथम अध्याय में कितने प्रकरण है? तो प्रथम अध्याय में 3 प्रकरण है।
पंडित सल सत्य बखानिए, देही बुद्धि बसंत ना जानिए। ये सहरपा का आदि काल में जो सहरपा थे तो उनका एक प्रसिद्ध जो है वो कथन है यह है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए हैं इसमें सहरपा नहीं लिखा हुआ है, सहरपा जैसा मिलता जुलता शबरपा लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन और दिया है तो इसमें है इनमें से कोई नहीं। तो अगर यहाँ पे सहरपा लिखा होता तो फिर हम सहरपा को सही मान लेते। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास ये आपका यूनिट 6 में जो कविताएं दी हुई हैं वहाँ से यह प्रश्न है। प्रिय प्रवास जो है वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जो कि द्विवेदी युग के कवि हैं, प्रसिद्ध कवि हैं, तो उनकी रचना है। तो ये जो है कितने सर्गों में विभक्त है, तो ये 17 सर्गों में विभक्त है। इसका सही उत्तर ये हो जाएगा। प्रिय प्रवास का जो प्रकाशन वर्ष है वो 1914 है। और जो ये प्रिय प्रवास है जो हरिऔध द्वारा लिखा गया है, ये महाकाव्य है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास को माना गया है। और प्रिय प्रवास जो है वो एक प्रबंध काव्य के रूप में है। प्रबंध काव्य के रूप में, प्रबंध काव्य वह होता है जिसको सोच समझकर प्रबंध करके लिखा गया हो, जिसमें जो विषय चल रहा है वो कड़ी दर कड़ी जुड़ता जाए। अब आगे जो प्रश्न है वो है किस आलोचक ने प्रिय प्रवास को महाकाव्य नहीं माना है? तो प्रिय प्रवास को आचार्य शुक्ल ने महाकाव्य नहीं माना है, जो कि बच्चन सिंह के एक कथन से सिद्ध होता है। ये कहते हैं उस कथन में कि बच्चन के आचार्य शुक्ल ने ना तो महाकाव्य ही माना और ना ही प्रबंध काव्य ही माना। तो और बाकी जो बच्चन सिंह है वो जो है इसको मानते हैं, महाकाव्य भी और प्रबंध काव्य भी, और अन्य जो आलोचक हैं वह भी इसको मानते हैं। तो अब हम आगे देखते हैं किसने प्रिय प्रवास को भिन्न तुकांत काव्य कहा है। यह एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये भी पूछा जा सकता है। तो प्रिय प्रवास को स्वयं जो लेखक है हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने स्वयं ही भिन्न तुकांत कहकर अपनी रचना को संबोधित किया है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रिय प्रवास का क्या अर्थ होता है। जो प्रिय प्रवास है उसमें ये आप देखेंगे कि दो शब्दों से बना है, पहला है प्रिय और दूसरा है प्रवास। तो प्रिय यहाँ पे जो है आपको पता है ये है जो प्रिय प्रवास रचना है, कविता है, तो ये जो है कृष्ण और राधा के ऊपर आधारित है। इसके नायक और नायिका जो है वो कृष्ण जी और राधा जी हैं। तो प्रिय यहाँ पर जो है वो कृष्ण है और प्रवास से अर्थ यहाँ पे यह निकलता है कि जो कृष्ण होते हैं वो अलग अलग जगहों पर जाते रहते हैं। इसमें इस रचना में कभी वह मथुरा जाते हैं तो कभी वह कंस का वध करने के लिए निकल जाते हैं, तो अलग अलग जगहों पर कभी वह गोकुल में होते हैं तो कभी वह वृंदावन में, तो अलग अलग जगहों पर वो जाते रहते हैं। तो इस रचना में जो वहाँ के लोग हैं और जो वहाँ की जो गोपियाँ हैं और राधा जी हैं और नंद और यशोदा हैं, तो उन सभी का क्या किया है, वियोग, जो उन वियोग की जो दशा है उसको व्यक्त किया गया है इस रचना में। तो प्रिय से संबंध है कृष्ण और प्रवास से संबंध है जहाँ जहाँ पर जिस जिस स्थान पर वह जाते रहते हैं, यानी प्रिय का प्रवास इस रचना में दिखाया गया है। और प्रिय के प्रवास से जो लोग हैं जो उनसे प्रेम करते हैं तो उनका विरह वर्णन इस उपन्यास इस कविता में दिखाया गया है। और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आप जब मूल पढ़ेंगे तब जान पाएंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्रिय प्रवास का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो प्रिय प्रवास का प्रकाशन वर्ष मैंने पहले भी बता दिया और अब एक बार और ये क्वेश्चन आ गया है, तो ये 1914 इसका प्रकाशन वर्ष है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने कुछ अलग से जानकारी आपके लिए रखी हुई है ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएं। इसके लिए बच्चन जी को भारतीय साहित्य के सर्वोच्च पुरस्कार, यानी ये यहाँ पे जो बात हो रही है, ये जो बच्चन जी की आत्मकथा लगी हुई है क्या भूलूँ क्या याद करूँ, उसके संदर्भ में यह बात हो रही है। और अब हम देखते हैं आगे हमारे जो जानकारी है उसमें नए बिंदु जुड़ते जाएंगे। तो इसके लिए यानी आत्मकथा के लिए जो क्या भूलूँ क्या याद करूँ आत्मकथा है बच्चन जी की, मतलब चारों खंडों के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। इसके लिए यानी इनकी आत्मकथा के लिए बच्चन जी को भारतीय साहित्य के सर्वोच्च पुरस्कार सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है और हिंदी प्रकाशन में इस आत्मकथा का अत्यंत ऊंचा स्थान है। डॉक्टर धर्मवीर भारती ने इसे हिंदी के 1000 वर्षों के इतिहास में ऐसी पहली घटना बताया जब अपने बारे में सब कुछ इतनी बेबाकी, साहस और सद्भावना से कह दिया। ये कथन है डॉक्टर धर्मवीर भारती का। तो इस तरीके से आलोचकों के जो कथन है वो महत्वपूर्ण होते हैं हर एक रचना के लिए। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार इसमें केवल बच्चन जी का परिवार और उसका व्यक्तित्व ही नहीं उभरा है, बल्कि उनके साथ समूचा काल और क्षेत्र भी अधिक गहरे रंगों में उभरा है। अब आगे देखते हैं डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन की राय में ऐसी अभिव्यक्तियाँ नई पीढ़ी के लिए पाठ्य बन सकेंगी, इसी में उनकी सार्थकता भी है। तो यहाँ पे तीन आलोचकों के कथन आपको देखने को मिले हैं। डॉक्टर यहाँ पे हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा के बारे में डॉक्टर धर्मवीर भारती का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का और डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन के। तो ये कथन जो है वो महत्वपूर्ण होते हैं किसी भी आलोचक का किसी भी रचना के लिए। अब यहाँ पे हम देखते हैं अब हम यहाँ पे देखते हैं जो हमारे पाठ्यक्रम में क्या भूलूँ क्या याद करूँ प्रथम खंड जो लगा हुआ है उसमें क्या क्या व्यक्त किया है हरिवंश राय बच्चन जी ने, क्योंकि प्रश्न पूछे जाते हैं कि हरिवंश राय बच्चन जी ने क्या यह चीज़ अपने किस खंड में व्यक्त की है। तो यहाँ पे हमारे सिलेबस में क्योंकि प्रथम खंड लगा हुआ है तो आज हम प्रथम खंड की बात कर लेते हैं और बाकी के जो खंडों में क्या कुछ व्यक्त है वो आपको पढ़ना है स्वयं। तो चलिए देखते हैं। प्रथम खंड में उन्होंने व्यक्तित्व एवं जीवन दर्शन का वर्णन किया है, उनके वंश का वर्णन यानी वंश परिचय दिया है, बच्चन जी की श्रव्य प्रतिभा, वो बच्चन जी की काव्य प्रतिभा है, ये काव्य प्रतिभा का वर्णन किया है, बच्चन की मानवीय संवेदना एवं जीवन मूल्य का वर्णन उन्होंने किया है, बच्चन जी की भाषा का भी मूल्यांकन इसमें हुआ है। और जो भाषा का मूल्यांकन है, जो हमने अभी पहले एक क्वेश्चन देखा था कि उर्दू को जानने से हिंदी को लाभ होगा, ये कथन जो हमने देखा था अभी इसी क्लास में, तो वो यहीं से इनकी आत्मकथा में दिया हुआ है। भाषा का मूल्यांकन हुआ है क्योंकि इस खंड में, तो यहीं से वह उनके विचार थे, जो कथन था वो बच्चन जी का ही था कि उर्दू को जानने से हिंदी को लाभ होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम प्रिय प्रवास के बारे में, जो कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की जो हम कविता लगी हुई है उसके बारे में कुछ अधिक जानकारी यहाँ से हासिल करेंगे। प्रिय प्रवास की रचना अयोध्या सिंह हरिऔध ने की। यदि प्रिय प्रवास खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है तो हरिऔध खड़ी बोली के प्रथम महाकवि हैं। इसका रचना काल सन 1909 से 1913 है, यानी जो लिखा इन्होंने, आरंभ किया इसे 1909 में और ये पूरी हुई 1913 में, और प्रकाशन वर्ष इसका 1914 है, जो कि आपको पहले ही बता दिया है। प्रिय प्रवास विरह काव्य है। विरह काव्य यानी कि जिसमें जुदाई हो, जिसमें किसी के बिछड़ने का दुख व्यक्त किया गया उसे विरह काव्य कहते हैं। कृष्ण काव्य की परंपरा में होते हुए भी उससे भिन्न है। हरिऔध जी ने कहा है, मैंने, अब यहाँ पे एक कथन आ गया हरिऔध जी का, स्वयं लेखक का। हरिऔध जी ने कहा है, मैंने श्री कृष्णचंद्र को इस ग्रंथ में एक महापुरुष की भांति अंकित किया है, ब्रह्म करके नहीं, यानी ईश्वर बनाकर नहीं, उन्होंने महापुरुष बनाकर अपनी रचना में कृष्ण को स्थान दिया है। कृष्ण चरित्र को इस प्रकार अंकित किया है जिससे आधुनिक लोग भी सहमत हो सकें। इस प्रकार का उन्होंने कृष्ण जी को जो है वो अंकित किया है। यानी कि ये प्रश्न भी यहाँ पे कई बार पूछा जा चुका है विगत वर्षों में कि प्रिय प्रवास में कृष्ण को किस रूप में व्यक्त किया गया है? तो महापुरुष और लोक कल्याणकारी नायक के रूप में, और राधा जी को भी लोक कल्याणकारी नायिका के रूप में व्यक्त किया गया है, ना कि ईश्वर बनाकर। तो यहाँ पे ना कि देवता और ईश्वर बनाकर। तो और यहाँ पे इनको एक आम प्रेमी प्रेमिका के रूप में व्यक्त नहीं करा है, बल्कि उनसे ऊपर स्थान जो है वो लेखक ने दिया है। अब हम आगे देखते हैं बिहारी सतसई के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। बिहारी रीति सिद्ध काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि रहे हैं। तो जो रीति सिद्ध है, रीतिबद्ध है और रीति मुक्त, रीतिकाल की तीन धाराएं हैं, उनके जो कवि होते हैं उनको आपको याद कर लेना है और कौन कौन से कवि किस में आते हैं ये आपको जानकारी होनी चाहिए। रीति सिद्ध काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि रहे हैं। इनकी एकमात्र रचना है, यानी इन्होंने बस एक ही रचना लिखी थी, बिहारी सतसई जिसका नाम है। बिहारी सतसई की रचना उन्होंने 1633 में शुरू की और पूरी जो हुई वो 1662 में हुई थी। बिहारी सतसई में 713 दोहे हैं। ये जानकारी है बिहारी सतसई के बारे में। अब आगे देखते हैं, बिहारी दास जयपुर नरेश मिर्जा राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे। कौन सा कवि जो है वो किस दरबार, आपको पता है कि रीतिकाल में दरबारी परंपरा रही थी, यानी जो कवि थे वो राजाओं के आश्रय में रहते थे और क्योंकि वहाँ से उनको कुछ ना कुछ धन और जो उनका पद प्रतिष्ठा है, जो उनकी ख्याति प्राप्त होती थी। तो बिहारी जो थे वो जयसिंह के दरबारी कवि थे और जो अन्य भी जितने भी दरबारी कवि रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कौन सा दरबारी कवि किस राजा के दरबार में रहते थे। तो बिहारी जो है वो जयसिंह के दरबारी कवि थे। राजा जयसिंह अपनी नई पत्नी के प्रेम में डूबे रहते थे और महल के बाहर भी नहीं आते थे। उन्हें महल के राजा कार्य करने के लिए बुलाने की शक्ति किसी में नहीं थी। तो इस पर बिहारी दास ने एक दोहा लिखकर राजा के पास भिजवाया था, जिसे पढ़कर राजा तुरंत बाहर आए और राज्य कार्य में संलग्न हो गए। यानी वह इस दोहे को पढ़कर इतना ज़्यादा उन्हें अपने कार्य के प्रति चेतना जागी कि वह अपने कार्य में जुट गए। और वह दोहा ये था, आपको पता होना चाहिए, कई बार प्रश्न बनकर पूछ लिया जाता है। ना ही पराग ना ही मधुर मधु, ना ही विकास यही काल, अली कली ही सो बंध्यो आगे कौन हवाल। तो ये भी एक महत्वपूर्ण दोहा है, तो इन्होंने लिखकर भेजा था। तो अब हम आगे देखते हैं। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको ऐसी ही तीसरी क्लास भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। साथ ही आप बताएंगे कि कृष्ण को सर्वप्रथम काव्य का विषय किस लेखक ने या किस कवि ने बनाया था, वो आपको कमेंट करके बताना है। और अगर तीसरी क्लास चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बताएंगे। साथ ही आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएंगे ताकि इस प्रकार के क्विज़ में आप भी जो है वो पार्टिसिपेट कर सकें और अपनी तैयारी को हमारे साथ आगे बढ़ा सकें। तो बहुत बहुत धन्यवाद। आज की क्लास में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने मित्रों के साथ क्लास को शेयर कर दें ताकि उनका भी लाभ हो सके। और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप से और टेलीग्राम दोनों से। तो मिलते हैं अगली क्लास में। आज की क्लास में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।